Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या TARGET रह सकते हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि क्या रह सकता है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर 2023 को, यानी कि ट्यूसडे को। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम पिछले दिन की बात कर लेते हैं। दोस्तों, मैंने आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको अपडेशन दे दिया था सुबह, और मैंने बताया था कि पिछले वीडियो में, पिछले जो डाटा वाली वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो चाइना का डाटा आ रहा है वो पौने सात बजे आ रहा है और उसमें अगर इंटरेस्ट रेट उनका वही रहता है तो वो पॉजिटिव चीज़ होगी वहाँ की इंडस्ट्रीज़ के लिए और क्रूड ऑयल के लिए भी पॉजिटिव होगा। टेलीग्राम चैनल पर भी मैंने आपको बता दिया था कि पॉजिटिव चीज़ हुई है क्रूड ऑयल के साथ और उससे वो ऊपर की ओर को जा सकता है और वही हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा दिन भर यहाँ पर ये ऊपर की ओर को मूव करता रहा है। और यहाँ पर अगर हम USOIL की बात करें तो USOIL में तो इतने बढ़िया आपको ट्रेड देखने को मिले होंगे, क्योंकि जो यहाँ पर क्रूड ऑयल है वो तो मार्केट नौ बजे ओपन होती है, लेकिन USOIL की मार्केट तो है वो कंटिन्यूटी में चली रहती है। और यहाँ पर कितने बढ़िया ट्रेड आपको देखने को मिले होंगे। आपने अगर पौने सात बजे जिस टाइम डाटा डाटा आया होगा उस टाइम ही अगर आपने ट्रेड ले लिया होगा तो कितना बढ़िया मूव आपको देखने को मिला होगा और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आपने अर्न भी किया होगा। तो अगर यहाँ पर USOIL में आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो एक्सनेस से बढ़िया प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलेगा दोस्तों। एक्सनेस पर फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए और आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर आई बटन में यहाँ पर वीडियोस भी दे रखी हैं, उन वीडियोस को आप देखिए और उनकी हेल्प से आप अपना अकाउंट भी ओपन कर लीजिए। कैसे अकाउंट ओपन करते हैं, मनी ऐड करते हैं, विड्रॉ करते हैं पैसे को, वो सारी की सारी वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी प्लेटफॉर्म आपको कोई यूज़ नहीं करना है, सिर्फ एक्सनेस का प्लेटफॉर्म ही यूज़ करना है, क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है एक्सनेस का जो ये प्लेटफॉर्म है और इससे बेहतरीन प्लेटफॉर्म जो है वो आपको नहीं मिल सकता। तो यहाँ पर बाकी जो प्लेटफॉर्म है उनमें जो है आपको बैन भी देखने को मिलेगा और साथ ही कई प्लेटफॉर्म है उनके ऊपर आप भरोसा नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरी दुनिया जो यूज़ कर रही है, मैंने काफ़ी सालों से इसका यूज़ किया है, बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है, कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, आप उसका यूज़ कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम यहाँ पे क्रूड ऑयल की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला जो रीज़न इसके ऊपर जाने का था वो यही था कि यहाँ पर जो क्रूड ऑयल था उसमें सबसे पहले तो चाइना का की तरफ से डाटा पॉजिटिव आया था और एक और चीज़ हुई है कि आज जो डॉलर इंडेक्स है वो उसमें गिरावट हमें देखने को मिली है। तो ये जो गिरावट हमें देखने को मिली है चाइना में, उसकी वजह से भी यहाँ पर क्रूड ऑयल में उछाल ऊपर की ओर को हमें देखने को मिले हैं, गिरावट नहीं देखने को मिली कोई भी।
तो ये दो सबसे बड़े कारण रहे हैं। इसके अलावा बहुत ज़्यादा और कोई डाटा इतना था नहीं जो कि इम्पैक्ट डालता और इस वजह से जो डाटा आया था उसी डाटा की वजह से ही कंटिन्यूटी में चले रहे। और नेक्स्ट डे भी यहाँ पर आप हमारे डाटा वाली वीडियो ज़रूर देखा कीजिए, डेली डाटा वाली वीडियो देखा कीजिए, क्योंकि उसमें जो यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा होता है वो डाटा भी इम्पैक्ट डालता है क्रूड ऑयल के ऊपर। अगर कोई और डाटा इम्पैक्ट नहीं डाल रहा है तो यूनाइटेड स्टेट्स का जो डाटा आता है वो इम्पैक्ट डालता है। तो यूनाइटेड स्टेट्स का जो डाटा आ रहा है साढ़े आठ बजे आ रहा है, तो वो डाटा भी इसके ऊपर इम्पैक्ट डाल सकता है और उसके ऊपर भी आप नज़र रखिए। हम टेलीग्राम चैनल पर तो आपको अपडेशन दे ही देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि हमारे जो टारगेट्स हैं यहाँ पर क्या रह सकते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ इस लेवल की, तो ये जो लेवल है सिक्स फाइव फाइव सिक्स का लेवल है। इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो उसके बाद फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो यहाँ पर सिक्स सिक्स ज़ीरो थ्री का रह सकता है और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो सिक्स सिक्स फोर थ्री का हमारा नेक्स्ट TARGET रह सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इस लेवल के बाद रेसिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पीछे यहाँ इस लेवल के आसपास यानी कि सिक्स सिक्स ज़ीरो थ्री के आसपास से ये वापस आया है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं और यहाँ पर भी इसने ऊपर से नीचे को जब आया था तो यहाँ पर इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया हुआ है। तो ये लेवल जो है सिक्स सिक्स ज़ीरो थ्री का जो लेवल है एक क्रूशियल लेवल हो सकता है यहाँ पर और इस लेवल के ऊपर यानी कि सिक्स फाइव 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 के बाद ये कहीं पर भी रेसिस्टेंस ले सकता है इस गैप के बीच में। तो थोड़ा सा संभल के रहना पड़ेगा आपको। और इसके अलावा यहाँ पर कोई ऐसा डाटा ज़्यादा नहीं आ रहा है जो कि इन लेवल्स को तोड़ करके बहुत ऊपर तक इसे ले जाए। लेकिन अगर डॉलर में अगर ऐसी गिरावट देखने को मिलती है, लेकिन अगर देखा जाए तो डॉलर भी अब सपोर्ट पे आ गया है काफ़ी ज़्यादा। यहाँ पे अब उसको जिस लेवल पर वो आ गया है उस लेवल पर उसे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट वहाँ पर मिल रहा है। तो हो सकता है कि वो रिकवरी करना शुरू कर दे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्रूड ऑयल में यहाँ पर ऊपर रेसिस्टेंस है, तो हो सकता है कि थोड़ा सा ये वापस डाउन साइड को आना शुरू कर दे। तो आप इसके ऊपर जो है थोड़ा सा ध्यान रखिए, रिस्क ना लें ऊपर की ओर का। अभी थोड़ा सा यहाँ पर अगर मोमेंटम बनता है वॉल्यूम के साथ तभी आप एंट्री लें। अभी हम डाउन साइड की तरफ बात कर लेते हैं। यहाँ पर सिक्स फाइव टू टू के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET है वो रहेगा सिक्स फोर नाइन थ्री का। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा रहेगा सिक्स फोर सिक्स फाइव का। ये हमारे डाउन साइड के लिए यहाँ पर TARGET रहेंगे। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो रहेगा यहाँ पर सिक्स फोर टू सिक्स का। और सिक्स फोर टू सिक्स के नीचे यहाँ पर आर वन का सपोर्ट है सिक्स थ्री नाइन सिक्स यहाँ पर।
नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है। तो डाउन साइड और ऊपर की तरफ के लिए आपको हमने ट्यूसडे के लिए ये लेवल्स बताए हैं क्रूड ऑयल में। और क्रूड ऑयल में जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो आपको लाखों में हैवी मार्जिन रखना पड़ता है और छोटे ट्रेडर्स और जो यहाँ पर नए ट्रेडर्स हैं उनके लिए काफ़ी दिक्कत होती है। तो USOIL से बेहतर कोई भी नहीं है आपके लिए। साढ़े चार डॉलर से आप ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं USOIL में एक्सनेस पर जब आप अकाउंट ओपन करते हैं तो। बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है दोस्तों और आप इसका यूज़ कीजिए। और अगेन यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि कितने कितना सारा यहाँ पर रेसिस्टेंस है इसे। तो यहाँ पर ये जो पुराने रेसिस्टेंस है इनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए और वहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए। और ये जो रेसिस्टेंस है वो यहाँ पर सेवन एट फाइव एट पर हमें मिल रहे हैं और यहाँ पर सेवेंटी एट पॉइंट ट्वेंटी सिक्स पर फिलहाल ये है। इसके ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो ये TARGET हमारा अचीव हो सकता है सेवन एट पॉइंट फाइव एट। उसके बाद हमें काफ़ी रेसिस्टेंस यहाँ पर देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग ये दे देता है तो सेवन एट नाइन वन हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ रह सकता है। जबकि डाउन साइड के लिए आप इस लेवल को ब्रेक होने दीजिए सेवन सेवन पॉइंट एट थ्री को। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो उसके बाद फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रहेगा वो ये लेवल रह सकता है और ये लेवल है सेवन सेवन पॉइंट फोर्टी सिक्स का और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा सेवन सेवन पॉइंट वन थ्री का यहाँ रह सकता है और इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है अगर, तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर ये लेवल रहेगा, ये लेवल है सेवेंटी सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव का। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियोस आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही हैं, हम सभी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप जरूर सलाह लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.